नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope all is well. आज मैं डिस्कस करूंगा जो इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है इस चैनल से, वो ये है कि आपको आपका जो सिलेबस है उसमें हम आगे जो नेक्स्ट लेक्चर आ रहे हैं, कौन-कौन से फ्री लेक्चर जो हैं आपको मिलेंगे, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। आपके सिलेबस से हम सबसे पहले क्या कवर करने वाले हैं वो बताएंगे आपको, क्योंकि कोऑपरेटिव सेक्शन जो है ये आपका जो सिलेबस है इसमें अगर आप देखेंगे जैसे ऑलमोस्ट ये, जैसे ये वाली हिस्ट्री है ना, हिस्ट्री ऑलमोस्ट सब लोगों ने कवर कर दी है, ज्योग्राफी पढ़ ली है, पॉलिटी पढ़ ली है, सिर्फ इसमें आपने करंट अफेयर नहीं पढ़ा है। बाकी मुझे पता है कि आप लोगों ने हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी पढ़ ली है। अगर नहीं पढ़ी है किसी ने वो कमेंट में करें, इसको भी स्टार्ट करेंगे। कंप्यूटर ऑलरेडी आप किसी, अ, किसी भी इंस्टीट्यूट से पढ़ सकते हैं, क्योंकि कंप्यूटर के लेक्चर नहीं आएंगे, बाकी सब लेक्चर आएंगे हमारे पास। इसके अलावा पॉलिटी जो है वो हम स्टार्ट करेंगे, ज्योग्राफी और हिस्ट्री भी पढ़ेंगे, लेकिन जो सबसे पहले प्रॉब्लम क्या आ रही है स्टूडेंट्स को, वो आ रही है कोऑपरेटिव सेक्शन पे। ये वाली जो कोऑपरेटिव सेक्शन है ये कहीं भी मार्केट में जो है इसकी कोई, आपका जो ये वाला कंपोनेंट है ये हमने कंप्लीट कर दिया है। इसमें cooperative banks, PACS, RBI, role of NABARD, ये हमने कवर कर दिया। इसमें सिर्फ एक ही टॉपिक बचता है, वो एनसीडीसी और स्कीम जो कोऑपरेटिव सेक्टर की जितनी भी स्कीम्स हैं ये हम कमिंग लेक्चर में जब भी लेक्चर इस पे बनेगा तो इसको कंप्लीट करेंगे। और एक और, और बात बता दूं, लास्ट में जब ये सिलेबस जो कोऑपरेटिव का जितना भी ये सिलेबस है ये ख़त्म हो जाएगा तो आपको दो घंटे का लेक्चर मिलेगा, जिसमें मैं ये ए, ये एक घंटे का लेक्चर मिलेगा जिसमें फुल कंप्लीट करा दूंगा मैं, ठीक है। अभी दस या पंद्रह बीस मिनट की वीडियो है जिसमें आपको बेसिक जो है वो तैयार हो जाए। जब बेसिक तैयार हो जाएगा तो फाइनली इसको टच देंगे हम, एक एक घंटे के लेक्चर लाएंगे जिसमें हम, अ, तीन चार लेक्चर लाएंगे जिसमें आपका पूरा कोऑपरेटिव सेक्शन जो है वो फुल कंप्लीट हो जाएगा। अब इसके बाद हम जो स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वो है ये वाला। अ, इस पे जितने भी एक्ट आए हैं इस पे एमसीक्यू कितने बन सकते हैं और कैसे बन सकते हैं ये अच्छे से करेंगे, क्योंकि तीन चार मार्क्स सिर्फ इधर से ही आएंगे, तो ये आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए कि मार्किंग कैसे आएगी। एक तो नीचे वाला जो सेक्शन है ये वाला, ये वाले सेक्शन है तो इसमें सात आठ नंबर आपके बनने ही बनने हैं। इसके बाद ये वाले क्वेश्चन है तीन चार नंबर इधर से बनने हैं, तो आपको ये अच्छे से आना चाहिए। इसके ये जो पोर्शन है स्टार्टिंग का ये वाला, ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, फुल डिटेल में वैसे पढ़ेंगे जैसा किसी ने अभी तक पढ़ाया नहीं होगा, बिलीव मी, क्योंकि मुझे दो बुक्स मैंने मंगवाई हैं और दोनों बुक्स को पढ़ने में थोड़ा टाइम लग रहा है और ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड पेजेस जो हैं, फोर टू सिक्स हंड्रेड पेजेस दोनों के हैं, तो it takes around one और टू वीक जिसमें ये बुक मैं ख़त्म करूँगा। उसके बाद ये वाले लेक्चर जो है ये बहुत ही डीपली अच्छे से पढ़ेंगे। जैसे इसके अलावा ये एमसीक्यू है ना, इस पर मैंने बना दिए ऑलमोस्ट पहले ही। एमसीक्यू नहीं, एक्चुअल में वो क्या है कि थोड़ी सी थ्योरी दी है, बेसिक दी है, साथ में मैंने एमसीक्यू डिस्कस किए हैं कि किस तरह के एमसीक्यू आ सकते हैं आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि आपने मेंस तो लिखना नहीं है, आपने सिर्फ प्री की तैयारी करनी है। स्ट्रेटजी जो है वैसी होनी चाहिए कि आपके एमसीक्यू निकल जाए। तो आपका बेसिक विद एमसीक्यू मैंने ये कवर किए हैं, तीन चार लेक्चर आए हैं, अगर नहीं देखे आपने स्टार्टिंग के लेक्चर जो हैं अभी तक दस दस ग्यारह लेक्चर आ चुके हैं कोऑपरेटिव सेक्शन पे। ये फुल जो है ये इधर से नीचे, इसको मैं कोऑपरेटिव सेक्शन बोल रहा हूँ, ठीक है। इसमें लेक्चर ऑलमोस्ट आ चुके हैं, वो जाके आप प्लेलिस्ट में देखें, क्योंकि इसके ये वाले जो है इसको हम फुल डिटेल में अभी कवर करेंगे। जो नेक्स्ट लेक्चर आने वाले उसमें थ्योरी डिस्कस करेंगे हम, थ्योरी। लेकिन सबसे पहले आपका बेसिक जो है ट्रिक्स जो है उसके हिसाब से मैंने ये करा दिया है, एटलीस्ट आपको क्या पढ़ने जा रहे हो वो पता चले। इसके अलावा इसके बारे में आपके चार पांच क्वेश्चन इधर से निकलेंगे, सिंपल सा। इसमें है क्या, कुछ नहीं, इसमें यह है कि कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है उसकी कितनी प्रकार हैं, कितनी टाइप्स हैं। एक तो एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव होती है, फार्मर कोऑपरेटिव होती है। तो एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव में क्या है, कैसे है, कौन कौन से agriculture agriculture cooperative J and K में है, इंडिया में है, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। फार्मर कोऑपरेटिव कौन कौन सी है, तो फार्मर के रिलेटेड आपको पता है फार्मर न्यूज़ में रहे हैं लास्ट ईयर, तो इस पर क्वेश्चन बन सकता है, तो ये इंपॉर्टेंट भी है। इसके अलावा सप्लाई कोऑपरेटिव क्या होती है, business and employment cooperative, new generation cooperative, ये वाले जो है चार पांच क्वेश्चन इधर से बनेंगे। इसको फुल डिटेल में पढ़ेंगे, ऐसे पढ़ेंगे कि जैसा आपने कभी पढ़ा नहीं होगा, समझ गए। इसके अलावा ये वाला जो हिस्ट्री मूवमेंट जो है, कोऑपरेटिव मूवमेंट जो है, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आने वाले लेक्चर में, और ये भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। जो ऑलरेडी लेक्चर, जिन्होंने लेक्चर नहीं देखे हैं वो देख लें, वो हमने स्टार्ट किया था इधर से, लेकिन फिर फुल मैंने डिटेल स्टार्ट किया नीचे से, ये इधर से सिलेबस स्टार्ट किया था मैंने ये वाला। अब ऐसे ऐसे जाएंगे हम ऐसे, समझ गए ना, क्योंकि ये ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सात आठ क्वेश्चन आपके इधर से अगर बन जाएंगे और तीन चार क्वेश्चन इधर से बन जाएंगे, और फिर आपके जो है ये वाले जो है बीस क्वेश्चन इधर से आएंगे, बीस नंबर जो है वो स्टार्टिंग से आएंगे। तो ये ऑलमोस्ट फुल सेक्शन हम कवर करने वाले हैं। तो
ये geography of India with special focus on Jammu and Kashmir, इसका जो आपने uh, जितना भी सिलेबस लिखा है इसमें, जैसे आप देख सकते हैं importance of geography, general geography, physical geography, climate, soil and vegetation और इकोनॉमी ज्योग्राफी, जितना भी ये है ये आपका नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी लें, एनसीईआरटी नाइन्थ क्लास और अलेवेंथ क्लास की, इसमें सब डिटेल में दिया हुआ है। आपके पास टाइम है, आप पढ़ लो। अगर आप सच में इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना चाहते हो, 91 पोस्ट में आपका नंबर अगर चाहिए आपको, क्योंकि जब तक आप एनसीईआरटी नहीं पढ़ोगे, जितने मर्जी जिस मर्जी चैनल के आप वीडियोस देख लो, क्योंकि हर बंदा पढ़ रहा है। आप ये सोचो कि 91 पोस्ट हैं, पचास हज़ार से ज़्यादा बंदा जो है वो रेगुलरली वीडियो किसी ना किसी चैनल पे देख रहा है। तो you must have an edge. उसके लिए आपको एनसीईआरटी पढ़नी ही पढ़नी है, कंपलसरी है। अगर आपने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी, देखो क्लाइमेट आप पढ़ लोगे, सॉइल और वेजिटेशन पढ़ लोगे, उधर से क्वेश्चन नहीं आया, फिर क्वेश्चन आते ही एनसीईआरटी से हैं। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है तीन साल का UPSC का, ओके। क्योंकि UPSC में अगर क्वेश्चन एनसीईआरटी से आते हैं तो JKPSC भी पैटर्न ऑलमोस्ट UPSC का फॉलो करने लगेगा इस साल से। ये this must be very clear in your mind. JKSSB नहीं है ये, JKPSC है, ओके। तो आपको उसी एंगल से पढ़ना है। एनसीईआरटी ज़रूर पढ़ें क्योंकि उसके अलावा कोई चारा नहीं है। This is very clear. इसके अलावा आपकी पॉलिटी की सेक्शन है, पॉलिटी की सेक्शन जो है ना, ये पॉलिटी की लक्ष्मीकांत के, लक्ष्मीकांत ले लो मार्केट से, लक्ष्मीकांत को लाइन बाय लाइन पढ़ो, उसके कितने भी नोट्स वैसे तो हम डिस्कस करेंगे सीधे लक्ष्मीकांत के जो हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं बता दूंगा, लेकिन अभी फ़िलहाल पहला मेरा मोटिव है कि कोऑपरेटिव सेक्शन पे कोई भी बहुत कम वीडियो आई हैं चैनल पे, किसी भी चैनल पे देखो, और आई भी हैं तो मैं क्या कमेंट करूँगा कैसी आई हैं, बट आपको समझदार हो। पॉलिटी जो है इसके लक्ष्मीकांत ले लो और उसके चैप्टर जो क्या क्या डिस्कस करना है। इसमें लक्ष्मीकांत में आपने पढ़ना क्या है, एक तो कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लो, उसका बेसिक वाला पढ़ लो, उसके अलावा आप डीपीएसपी पढ़ लो, ठीक है, फिर पढ़ो आप फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़, और फिर एक गवर्नर के बारे में जरूर पढ़ना, पार्लियामेंट और गवर्नर, ठीक है, गवर्नर। इसके अलावा अगर आपको वीडियो देखनी है सच में you want to qualify this exam, एक डॉक्टर सिद्धार्थ अरोड़ा हैं, डॉक्टर सिद्धार्थ अरोड़ा, ठीक है, उनकी हंड्रेड वीडियोस पड़ी हैं यूट्यूब पे, खाली आपने लिखना polity by the doctor Siddharth Arora. तो उनसे मैंने खुद क्लास, क्लास में पढ़ा हुआ है, विजन आईएएस में वो पढ़ाते हैं, मैंने खुद उनकी क्लास ली है। He is very intelligent person in Delhi, ठीक है, ऑल इंडिया में जो है इनका नाम चलता है डॉक्टर सिद्धार्थ अरोड़ा। सब्सक्रिप्शन नहीं लेनी है, सिंपल यूट्यूब पे जाना है और सर्च करना है polity by, polity by Siddharth Arora, तो इनसे जो है आपने वीडियो देख लेनी है। इसीलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ क्योंकि वो मेरे गुरु रहे हैं, और आपको ये पता होना चाहिए गुरु का चेला कौन है, मैं हूँ ना, तो बात समझ गए, तो उनसे ज़्यादा मैं नहीं पढ़ा सकता, ठीक है, और आपको वही पढ़ना है, उधर से ही पढ़ना है। फिलहाल हम तो लेक्चर चलाएंगे, ये नहीं है कि पॉलिटी नहीं पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे, लेकिन आपको वो लेक्चर देखने ही देखने हैं, ठीक है, ताकि आपको एज मिले। क्योंकि यार आपने 91 पोस्ट के में आपका नंबर आना चाहिए, फिर ही मज़ा है ना। तो आपको एज बता रहा हूँ कि एज कहाँ से लेना है। इसके अलावा हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री पे लेक्चर हम फुल डिटेल में पढ़ेंगे, एंशिएंट हो, मेडिवल हो या मॉडर्न हो। जो पुराने लेक्चर आए मेरे मॉडर्न हिस्ट्री पे वो भी देख लें, क्योंकि वो भी अच्छे हैं, सिर्फ वो कॉपी पे हैं, अब डिजिटल आएंगे तो हिस्ट्री के भी कवर करेंगे विद रिस्पेक्टिव टू JKPSC के एंगल से, हम जेकेएसएसबी के एंगल से नहीं लेके चलेंगे, समझ गए। और पॉलिटी जो है इसको फुल डिटेल में आप सिद्धार्थ अरोड़ा की वीडियो देखें। ये जो सेक्शन है आपकी Indian polity with special focus on Jammu and Kashmir, तो फोकस आपने जम्मू कश्मीर पे क्या रखना है, एक तो फेडरल स्ट्रक्चर आपने अच्छे से पढ़ना है। तो ये लक्ष्मीकांत में एक चैप्टर है जिसका नाम है central state relation, central state relation, तो इसमें आपने पढ़ लेना है क्या है। और एक चैप्टर है फेडरल स्ट्रक्चर, ये भी लक्ष्मीकांत में दिया है, उसको अच्छे से पढ़ना है और सिद्धार्थ अरोड़ा की वीडियो देखनी है। ओके, ये वाला फुल कंप्लीट पढ़ना है आपने और ये आपका कवर हो जाएगा आप अगर आप देखोगे हंड्रेड वीडियो उनकी सिद्धार्थ अरोड़ा की सर की, ठीक है। पॉलिटी वहाँ से पढ़नी है, हिस्ट्री मैं खुद पढ़ा दूंगा। ज्योग्राफी के लिए, ज्योग्राफी में क्या है कि एनसीईआरटी आपने पढ़नी पढ़नी है, कंपलसरी है। एनसीईआरटी अगर नहीं पढ़ी हो तो फिर बाद में नहीं बोलना कि हमारी सिलेक्शन नहीं हुई, ठीक है ना, क्योंकि एनसीईआरटी बहुत ही कंपलसरी है। जितने मर्जी जितने मर्जी लेक्चर देख लो आप, एनसीईआरटी नहीं पढ़ी होगी तो you will not be selected, this is very clear. Okay, next आपका जो है कोऑपरेटिव सेक्शन, ये तो हम कंप्लीट फुल करेंगे, चालीस से पचास नंबर इसके आएंगे तो ये करेंगे। इसके अलावा ये नीचे एक लाइन लिखी है, ये लिखिए general mental and analytical ability, comprehension and logical reasoning. ये आपने बैंकिंग की अगर जो बंदा तैयारी कर रहा है उसने जो मैथ्स और रीजनिंग पढ़ी होगी वही वाली रीजनिंग जो है इधर काम आने वाली है। इसके लिए आप एक डेयर सर के डेयर सर करके एक चैनल का नाम है, वहाँ पे ये सारा रीजनिंग वो करवाते हैं, तो वो आप चैनल देख सकते हैं डेयर सर करके, ठीक है। सर्च करना और वहाँ पे लेक्चर सारे पढ़े हैं, तो फ्री के लेक्चर जो हैं वो आप देख सकते हैं, तो वहाँ से आप तैयारी इसकी कर सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या कवर करेंगे मोस्टली जो है आपके लिए cooperative सेक्शन, क्योंकि इसके लेक्चर मार्केट में है ही नहीं, तो इसको मेरे को टाइम लगेगा क्योंकि मैंने बुक्स मंगवाई हैं दो, एक फॉरेन आथर की एक इंडियन आथर की है, तो इसको अच्छे से कंप्लीट करेंगे, मेरे को टाइम लगेगा। अगर मैं आपको बुक बोलूँगा, रिकमेंड करूँगा, आपको छः सौ पेज पढ़ने हैं, आपने सिर्फ कम से कम हंड्रेड पेज पढ़ने हैं, जिसमें से आपका तीस चालीस नंबर का अगर आए तो आप पच्चीस मार्क्स ले सकें, अगर तीस का आए तो पच्चीस मार्क्स ले सकें, चालीस का आए तो आप थर्टी फाइव तक मार्क्स ले सकें, क्योंकि पांच क्वेश्चन तो ऐसे होंगे जो किसी को भी नहीं आएंगे, समझ गए ना। तो ये आपका मेन मोटिव होना चाहिए। फिर से बता रहा हूँ, हिस्ट्री हिस्ट्री का लेक्चर हम कंप्लीट करेंगे। ज्योग्राफी के लिए आपने नाइन्थ और एलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी पढ़नी ही पढ़नी है।
नाइन्थ वाली उसमें क्या है कि आपके लेक्स, माउंटेन्स और सॉइल, वेजिटेशन ये सब कवर किया है बहुत अच्छे से। और जो फिजिकल ज्योग्राफी है उसमें मोस्टली सिंपल वाली चीज़ें डिस्कस की हैं। पॉलिटी आपने डॉक्टर सिद्धार्थ अरोड़ा से पढ़नी है। इकॉनमी जो है, इकॉनमी पे लेक्चर जो है हम सात आठ लेक्चर लाएंगे, वो आपने देख लेने इकॉनमी पे। करंट अफेयर पे फिलहाल आपने विजन आई की मंथली मैगजीन आती है, अगर वो नहीं पढ़नी है तो पी टी थ्री सिक्सटी फाइव आती है, वो पढ़ लेनी है, ठीक है। और कंप्यूटर पे किसी भी चैनल के लेक्चर देख लो, कंप्यूटर पे, कंप्यूटर का इतना वो नहीं है, ठीक है। और पॉलिटी पे लक्ष्मीकांत पढ़नी ही पढ़नी फिर से। और ज्योग्राफी के लिए एन सी ई आर टी पढ़नी है आपने नाइन्थ और इलेवंथ की, ठीक है। और इसके अलावा कुछ टॉपिक जो है हम डिस्कस करेंगे, लेकिन full topic we can't discuss. आपके पास सिक्स मंथ है, सिक्स मंथ में आप पढ़ सकते हो एन सी ई आर टी, इसलिए मैं फोकस कर रहा हूँ कि एन सी ई आर टी ही पढ़ें। बाकी कोऑपरेटिव सेक्शन की टेंशन लेनी है आपने, कोऑपरेटिव सेक्शन फुल जो है हम कवर करेंगे। बाकी किसी चैनल पे आप देख रहे हो तो कोई बात नहीं, लेकिन हम ऐसा कवर करेंगे जो कि इंक्लूड करेंगे सब कुछ, उन्होंने जो पढ़ाया होगा उससे बढ़िया ही पढ़ाएंगे। कहने का मतलब है कि उनसे ज़्यादा कंटेंट ही होगा ताकि आपको थोड़ा सा एज मिले, ठीक है। ये अभी लेक्चर बन रहे हैं, अभी सब्सक्राइबर भी कम है, अभी व्यूज़ भी कम है, लेकिन आने वाले सिक्स छः महीने या एक साल के बाद सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे और व्यूज़ भी बढ़ेंगे। मुझे उसकी चिंता नहीं है, मुझे ना मुझे कोई ट्रेड करना है, ना मेरा कोई कमर्शियल मकसद है, ना मुझे कोई इंस्टीट्यूशन खोलना है। मेरा मकसद है कि to help the needy one, okay, because we are family. और फैमिली में हमें क्या करना है, हमें यूटिलिटेरियन नहीं बनना है, हमें क्या करना है, सर्विस मोटिव हमारा होना चाहिए। आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। जो लोग पहली बार विजिट करें हमारे चैनल पे, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, मैं फ्री नहीं होता हूँ, मैं भी बिज़ी होता हूँ मोस्ट ऑफ द टाइम। और आपके लिए लेक्चर प्रिपेयर करना this is very important. Subscribe करने से ये होगा कि जब भी हमारी नई वीडियो आएंगी आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप वीडियो को देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ कोऑपरेटिव सेक्शन के और कुछ और टॉपिक के साथ। Thank you so much. जय हिंद।